दोस्तो नमस्कार दोस्तो इस वक्त की तस्वीरे मैं आपको दिखा रहा हूँ बाड में सहर की मुख्य पाली का बजार की जहां पर परड़े लाखो क्रोडों रुपे की आमदनी भी होती है शेकड़ दुकाने हैं पाली का बजार में लेकिन दुकांदार जो हैं इस सारे कच को इकटा कर इन दुकानों के ग्वीचों बीच इसकदर जलाते हैं मानो इने कोई परवाही नहीं जबकि ये आग अगर बड़ा रूप लेती है तो कई दुकानों को नुक्सान हो सकता है यहाँ पर जितनी भी दुकाने हैं सारी दुकानों में लाखो क्रोडों रूपे का जो हैं वो सामान बढ़ा हुआ रहता है महेंगे महेंगे मॉबाइल जो हैं मॉबाइल स्टेशनरी है वो सामान जो हैं वो बढ़ा रहता है लेकिन यहां के हालातों को आप देखिए आखिर कौन है लापरवा कौन है जिमेदार लापरवा क्या यहां पर सफाई करमचारी जो लगे हुए हैं वो समय पर कच्रा नहीं हटाते हैं जिस वज़े से यहां के दुकानदारों को इस कच्रे को पालिका बजार के अंदर ही जलाना पड़ता है साइध ये कच्रा आज से पहले भी जला हुआ नजर आ रहा है कच्रे का धेर बड़ा धेर लगा हुआ है एक तरफ पूरा बाडमेर नौ बाडमेर के तेहत साप सुत्रा नजर आ रहा है तो वहीं दूसरे तरफ बाडमे सहर का मुख्य पाली का बजार जहां पर सेकड़ों दुकाने हैं उसके बावजूद भी नव बाडमे की किस तरह से वेपारी लोग जो हैं वो धचिया उड़ाते हुए नजर आ रहे हैं ये है बाडमे का नो बाडमे, नया बाडमे, सापसुतरा बाडमे, सबसे पहली तस्वीर यही से सिरू होती है बाडमीर का मुख्य रेलवे स्टेशन स्टेशन रोड के अंदर जाते ही पहला बाजार जो है पाली का बाजार है जो की मॉबाइल और मॉबाइल स्टेशनी का मुख्य बाजार भी है लेकिन नहां तो यहां पर रहने वाले वेपारियों को किसी चीज की कोई परवा है ना ही कोई अधिकारियों को ना ही नगर परिसत के करमचारियों को अलांकि यहां पर कई वेपारी जो हैं अभी भी यहां पर खड़े हैं लेकिन इनकी आखों के सामने यह कच्रा जल रहा है लेकिन इनको कोई परवा नहीं है कि यहां पर इनकी दुकाने भी है यह देखें लेकिन आपका पाली का बजाएं आग वेपारी द्वारा नहीं लगे गई है यह किसी रहा सलते आदमी ने लगई है क्योंकि आप देख रहे हो सामने जाली है किसी ने भी है और यह कच्रे की रिपोर्टिंग हम ने दो जात बार पहले भी करवा दिये यहां के जुमेदार है यहां का बनादार है इसके पाद उसको मैंने काल पर बात किए यह कत्रा फैकने के लिए एक टेम्पो रोट जी जो यहां पर हमारे बाद सुछा परबंदन है नहीं तो कत्रा नों सब्सक्राइब कर दिया कमल जी उनको बोल दिया उसको बोल दिया उसके बाद भी दीपक जी चैर्मेन ने उनसे भी मेरी बात हुई थी उन्होंने भी बोला के मैं अब करवाता हूं लेकिन आपी तक कोई कारवाई कोई सुनने वाला नहीं है क्योंकि बड़ा सबसे बड़ा जो यहां का अधिकारी कलेक्टर है वो भी सडकों पर है साब सफाई कर रखने के लिए लेकिन हम भी उसमें भागिदारी अपनी निबाना चाह रहे हैं कहां से निबा रहे हैं यह निबाई कहां तो इस तरण करें बदाई है इसकी जगा भी दो नहीं ती है ना अब रोज जाकरी को डर नहीं रहता कि आग बड़ी लगई तो कई नुकसान भी हो सकता है जो जाकरू के उन्होंने बात भी की अधिकारियों से किसाब इसकाद्रे का कोई निस्तरन करो अभी तक हुआ नहीं पर मैंने पहले ही चेह था कि यह कभी ना कभी आग लगी कि वराज आग ल इसकी जो जिम्मेदारी है साब सफ़ाई की रख रखा होगी वो नकर परीशत्की पंदी है क्योंकि आपको पता होगा यह सारी दुगाने लीज पे है निन्यानमे साल की यहां पर मालिक नहीं है हम लीज पे हैं और यह जो सफ़ाई है वो पिछले 15 साल से हम अमारे इस तर पर गरवा रहे हैं अर्दुकान से 500 रुपार देते हैं हमारा असफ़ाई कडमी हमारे यह तर आ इखटा करके बार फैक देता था पहले आपको पता हो इस गेट के बार दो डिबे रहते थे वो डिबे टूटे वे थे इसलिए मैडम ने वो अटवा दिये है उसकी जगा भी है तो कोई डिबे लगे नहीं है साथ दिन से यह कतरा है अब इखटा है और आग लगे इसमें कर दो